Friends, welcome to MRK study. देखिए जैसा कि डे टू है, डे वन का हमने कर लिया है टेन सीरीज़, आपको I hope आपको अच्छा लगा होगा वो वीडियो, ठीक है। मैंने फुल्ली डिस्क्रिप्शन में करवाया हुआ है, फुल्ली एक्सप्लेन करवाया था मैंने। तो चलिए आप डे टू देखेंगे। डे टू में टेन क्वेश्चन देखने वाले हैं, फुल एक्सप्लेन, ठीक है। जैसे कि हमने थर्टी डेज़ का टारगेट रखा हुआ है, तो आप सभी को क्या करना है, चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। चलो तो नॉन टेक के भी क्लास जल्दी से स्टार्ट करेंगे, बस थोड़ा सा समय दो, ठीक है। चलो तो पहला क्वेश्चन देखते हैं अभी। पहला क्वेश्चन, फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे आज के लिए देखते हैं अभी। बताइए सभी लोग क्या आंसर रहेगा। कह रहा है the resultant of a two force P and Q acting at a angle theta, कोण थीटा पर पड़ने वाले दो बल पी और क्यू का परिणामी क्या होगा, ये बताइए आप। तो भाई क्या आंसर रहेगा इसका, बताइए सभी लोग आंसर बताइए। P square plus P Q square plus two P Q cos theta, ये तो गलत है। P square plus Q square plus two P Q cos theta, ये सही है। B answer is the correct answer, ठीक है। तो रिजल्टेंट जो होता है वो क्या होता है, R is equal to, R is equal to होता है अंडर रूट में P square plus Q square. ये पी और क्यू दो फोर्स हैं, टू फोर्स हैं, एंड कॉस थीटा के इसमें होता है अंडर रूट में, ठीक है। तो ये आंसर इसका हो जाएगा। बाकी इससे रिलेटेड कौन कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं वो हम देख लेते हैं एक बार, ठीक है। चलो
देखिए फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी एक्सप्लेनेशन है, जो भी एक्स्ट्रा पॉइंट बनते हैं वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ध्यान से देखिए। यहाँ पे लॉ ऑफ पैरेललोग्राम, समांतर चतुर्भुज का नियम आपने पढ़ा होगा मैकेनिक्स में, ठीक है। तो आपको पता है कि जब कोई भी आ, दो दो फोर्स होते हैं एक पॉइंट पे वर्क कर रहे हैं, ठीक है, कौन से फोर्स हैं, पी और क्यू, ठीक है, ये क्यू है और ये उधर क्यू है, तो इसका इधर भी क्यू होगा, ये इधर भी पी होगा, ठीक है, ये चीज़ हो गई। तो दो फोर्स जब वर्क करते हैं तो लॉ ऑफ पैरेललोग्राम, समांतर चतुर्भुज का नियम लगाते हैं। इसमें रिजल्टेंट जो होता है, रिजल्टेंट का मतलब क्या होता है वो बता रहा हूँ आपको। रिजल्टेंट का मतलब ये होता है, जैसे मान लो कोई भी आपकी बॉडी है, ठीक है, उस पर कोई भी दो फोर्स वर्क कर रहे हैं, मान लो, ठीक है, दो फोर्स वर्क कर रहे हैं पी और क्यू, तो ये दो फोर्स अलग अलग वर्क कर रहे होंगे, ठीक है। और जैसे मान लो कि ये फोर्स 50 न्यूटन है, ये 50 न्यूटन है, 50 न्यूटन, कोई ऐसा मतलब फोर्स आ जाए जो दोनों का एक ही मतलब वो करे, क्या कहते हैं, फोर्स लगाए, ठीक है, दोनों का एक ही फोर्स लगाए, तो हम क्या करेंगे, ये दोनों, कोई अकेला, जैसे आर है, ये अकेला ही 100 न्यूटन का कर दे रहा है भाई, ये अकेला ही कर दे रहा है 100 न्यूटन का, तो इसको हम रिजल्टेंट बोलेंगे, ठीक है। क्लियर समझ में आ गया। 50 न्यूटन के, अगर 50 न्यूटन के दो फोर्स लग रहे हैं, इन दोनों के बराबर कोई एक ऐसा बल, ऐसा फोर्स लगाए जो सिंगल सिंगल ही लगा रहे हैं इन दोनों के बराबर, तो इसको बोलेंगे हम रिजल्टेंट, ठीक है, आर। तो इन दोनों का रिजल्टेंट का जो फॉर्मूला होता है, पी और क्यू का जो दो बल लगते हैं, फोर्स लगते हैं, उसमें देखो क्या होता है, R equal to under root में P square plus Q square plus two P Q cos theta होता है, ठीक है, ये चीज हो गई। अगर वो डायरेक्शन की बात करें कि direction of the R resultant make the theta with the force P, जैसे आर है ये पी के साथ अगर अल्फा एंगल बनाता है, ठीक है, अल्फा एंगल बनाता है, ठीक है, यहाँ पे अल्फा लिख देते हैं, ठीक है, ये अल्फा होगा, अल्फा एंगल बनाता है, तब यहाँ पे डायरेक्शन का जो फॉर्मूला निकलेगा वो याद रखना, tan alpha is equal to Q sine theta upon P plus Q cos theta, ठीक है, ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी पूरा पूरा एक्सप्लेनेशन में वो हम बाद में देखेंगे, ये सारी चीजें, ये फॉर्मूला जो इंपॉर्टेंट है। अब देखो होता क्या है कि आपको क्या करेगा कि थीटा बराबर कुछ दे देगा, थीटा बराबर मान लो जीरो दे, जीरो दे दिया उसने, थीटा बराबर जीरो दे दिया, या फिर थीटा बराबर यहाँ पे जीरो दे दिया, ठीक है, थीटा बराबर जीरो दे दिया। तो देखो यहाँ पे कॉस थीटा है, आपको दिख रहा होगा कॉस थीटा है, ठीक है, साइन जीरो का मान जीरो होता है, कॉस जीरो का मान कितना हो गया, जीरो एक जीरो, ठीक है, जीरो होता है, ठीक है। कॉस यहाँ पे अगर कॉस जीरो का, अगर मैं जीरो का मान निकालूंगा, थीटा की जगह मैंने जीरो रख दिया, ठीक है, तो कॉस जीरो का मान यहाँ पे जीरो होता है, वो एक होगा, एक होता है, ठीक है। जब यहाँ पे आप एक रखोगे ना, एक रखोगे तो क्या बन जाएगा, P square plus Q square plus two P Q बन जाएगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। इस तरीके से कंडीशन बन जाती है। तो कुछ भी दे सकता है वो, थीटा बराबर नब्बे दे सकता है, थीटा बराबर नाइन्टी दे रखा, तो कॉस नाइन्टी का मान कितना होता है, कॉस नाइन्टी का मान कितना हो गया भाई, साइन जीरो का जीरो होता है, इधर एक एक जीरो जीरो हो गया, फिर ये ये जीरो हो गया, तो आप जीरो रखोगे तो ये पूरा जीरो हो जाएगा, तो अंडर रूट में आर स्क्वायर, आर बराबर P square plus Q square बचेगा, ठीक है, ये चीज होती है, तो ये हो गया। बाकी एक एक और पूछा जाता है लामीज थ्योरम और पूछी जाती है, वो यहाँ पे बता दे रहा हूँ, लामीज थ्योरम। लामीज थ्योरम में देखो जब तीन फोर्स वर्क करते हैं भाई किसी भी एंगल पे, तीन फोर्स इक्विलिब्रियम में होते हैं तब की बात कर रहे हैं, ठीक है, गलत बन रहा है, P one P two P three, इसके इसके सामने एंगल अल्फा, इन दोनों के सामने बीटा और इन दोनों के सामने गामा। तब भाई क्या होता है, पी अपॉन साइन अल्फा, ठीक है, P upon sine alpha is equal to P two upon sine beta हो जाएगा and P three upon sine gamma हो जाएगा। इस तरीके की इक्वेशन बनती है आपकी, ठीक है, ये याद रखना। ये तुम्हारा जब फॉर्मूले आते हैं लामी थ्योरम पे आपने देखा होगा बहुत सारे फॉर्मूले वो बनते हैं, क्वेश्चन बनते हैं, वो थोड़ा सा लेवल जब अलग हो जाता है ना तो वो बन जाते हैं उस तरीके से, तो कोई दिक्कत नहीं है भाई यहाँ तक, ठीक है। मैं बस एक बात कहना चाह रहा हूँ आपसे, देखो मैं आपको क्वेश्चन करा रहा हूँ, एक्सप्लेनेशन करके कराता हूँ, कुछ तो पॉइंट मिलते हैं यहाँ से आपको, मतलब कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट मिल जाते हैं। तो आपको ये तरीका सही लग रहा है तो प्लीज़ बताइएगा कंफर्म करके। और हाँ, एक बात और बता दूँ, ये जो क्लास है वो अभी ऑफलाइन चल रही है, ठीक है, क्योंकि अभी थोड़ा सा इंटरनेट की इशू आ रहा है, तो हम ऑनलाइन भी कर देंगे तीन चार दिन के बाद, ठीक है। पाँच तारीख के लगभग आपको ऑनलाइन क्लास मिलेगी, तो प्लीज़ इसको पूरा देखिएगा अच्छी तरीके से। और कोई भी इशू आ रहा है तो आप प्लीज़ कमेंट ज़रूर करना, ठीक है, कि सर क्लियर नहीं दिखाई दे रहा है या फिर कोई दिक्कत है तो मुझे बताना, ठीक है। ये सारी चीज़ें क्लियर आपको दिखाई दे रही हैं या नहीं दे रही हैं वो आपको बतानी है, ठीक है। ये दोनों फॉर्मूले आपको याद रखने हैं, बस मैं ये कह रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं आपसे एक क्वेश्चन और पूछ रहा हूँ, ठीक है, क्वेश्चन पूछ रहा हूँ आपसे इस वाले फॉर्मूले के, अगर आपको P बराबर मैं दे रहा हूँ, P बराबर P बराबर मैं दिया मान लो कि आठ दे दिया, ठीक है, एट दे दिया, एंड Q बराबर दे, दे दिया मैंने दस, तो आपको रिजल्टेंट निकालना है, ठीक है। इस फॉर्मूले रख के आप रिजल्टेंट का आंसर ज़रूर देना अभी, ठीक है। उसके बाद आगे पॉज करके फिर आगे आप देख सकते हो वीडियो को, ठीक है, ये ज़रूर देना। इससे क्या है कि आपकी प्रैक्टिस होगी, आपको मुझे भी पता चलेगा आप कितना सॉल्व कर पा रहे हो। और भाई लाइक ज़रूर कर दिया करो, लाइक नहीं करते हो आप बिल्कुल भी, और चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, कर लिया करो। कल वाले जो वीडियो में ना थोड़ा सा भी मतलब कुछ भी इंक्रीमेंट देखने को नहीं मिला, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं शायद कुछ सही से नहीं पढ़ा पा रहा हूँ आपको, ये भी चीज़ है। कोशिश कर रहा हूँ कि आपको एक्स्ट्रा पॉइंट मिले, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर टू देखिए भाई, देखिए क्वेश्चन नंबर टू देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। ये आपका पुली से रिलेटेड है, पुली, पुली आपने पढ़ा होगा, ठीक है, मैकेनिक्स में, तो मैकेनिक्स से क्वेश्चन आते हैं भाई। तो यहाँ पे देखो ये कह रहा है पुली में, in first system of a pulley the mechanical advantage of equal to where number of pulleys N number of pulleys दे रहा है। तो यहाँ पे फर्स्ट सिस्टम के लिए पूछ रहा है, आपको पता है फर्स्ट सिस्टम होता है, सेकंड सिस्टम सिस्टम होता है, थर्ड सिस्टम होता है, तीन टाइप की पुली होती हैं। उसमें नंबर ऑफ पुली प्रथम फर्स्ट सिस्टम के लिए जो मैकेनिकल एडवांटेज होता है, ठीक है, वो क्या होता है वो आपको बताना है। तो फर्स्ट सिस्टम के लिए क्या होता है, टू की पावर एन होता है, ठीक है, टू की पावर एन होता है first system of a pulley के लिए। तो यहाँ से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनते हैं, टू की पावर एन, टू की पावर एन, टू की पावर टू लिख गया है, ठीक है। तो ये यहाँ पे, यहाँ पे टू की पावर एन कर लेना इसको, ठीक है। बी आंसर इसका हो जाएगा टू की पावर एन the first यहाँ पे पुली के लिए। सेकंड पुली के लिए एन होता है, थर्ड सिस्टम ऑफ पुली के लिए टू की पावर एन माइनस वन होता है, टू की पावर एन माइनस वन ये थर्ड सिस्टम ऑफ पुली के लिए है, और सेकंड सिस्टम के लिए होता है एन। तो इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनते हैं, जैसे मैकेनिकल एडवांटेज क्या होता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हम देखने वाले हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, काफ़ी बार पूछा गया है। If the bulk modulus, if the bulk modulus of a K and modulus of elasticity E and Poisson ratio one upon M, Poisson ratio को हम म्यू से भी डिनोट करते हैं, ठीक है। When the which, when which of the following is true, तो ट्रू आपको बताना है इनमें से कौन सा करेक्ट होगा, ठीक है। आयतन प्रस्तावता गुणांक ई प्रस्तावता गुणांक का पॉइजन अनुपात वन अपॉन एम है, तो निम्न में से कौन सा सही होगा, ये आपका इसका आंसर बताना है, कौन सा इसका सही आंसर हो जाएगा, आप बताइए करेक्ट आंसर। तो C answer is the correct answer, ठीक है। ई बराबर थ्री के one minus two upon M हो जाएगा। तो इससे रिलेटेड जो भी फॉर्मूले बनते हैं वो एक बार में हम देख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि ये फॉर्मूले कुछ भी आ सकते हैं, मैं छः सात फॉर्मूले एक साथ बताऊंगा आपको, ठीक है। चलो देखते हैं अभी। अब वीडियो लाइक जरूर करना, ठीक है, पसंद आ रहा हो तो लाइक जरूर करना।
देखिए भाई तीसरे क्वेश्चन से रिलेटेड जो भी पॉइंट एक्स्ट्रा पॉइंट बनते हैं वो मैं बता दे रहा हूँ आपको, ठीक है। यहाँ पे ई जी के, यहाँ पे एक रिलेशन आता है ई जी के में, ठीक है। यंग मॉडुलस होता है ई, जी होता है मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, ठीक है, के होता है बल्क मॉडुलस, ये चीज़ें होती हैं। इसमें रिलेशन क्या आता है अभी वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखो एक सारे रिलेशन देखना इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन जरूर आते हैं आपके। एक होता है ई बराबर two G one plus mu, ठीक है, ई बराबर two G one plus mu होता है। म्यू क्या होता है भाई, पॉइजन रेशियो। म्यू होता है पॉइजन रेशियो, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ठीक है, पॉइजन रेशियो। अभी इसको भी क्लियर करते हैं और इसको हम वन अपॉन एम से भी डिनोट करते हैं, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ वन अपॉन एम, तो ये अलग लिख दे रहा हूँ मैं ऐसे करके। तो अगर इस तरीके से आपका आ गया ई बराबर two G one plus mu आता है एक तो, ठीक है, इसके बराबर, इसके बरा, बाद में देखो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ई बराबर two G one plus one upon M लिख देंगे भाई, ठीक है। इस तरीके से भी रखा होगा भाई एग्जाम में, इस तरीके से भी रखा होगा, इस तरीके से ना रख के अगर वो इस तरीके से भी रख दे टू जी एम को अगर इधर ले जाओ तो M plus one upon M, इस तरीके से भी रख सकता है। ये तीनों है ना, वो तीनों सेम है, ठीक है, बस आपको पता होना चाहिए कि इस तरीके से, क्योंकि फॉर्मेट है ना वो कैसे भी लिख के लिख सकता है वो, ठीक है ना। तो ये चीज हो गई। दूसरा देखो, दूसरा होता है ई बराबर थ्री के वन माइनस टू म्यू, ठीक है, ई बराबर थ्री के वन माइनस टू म्यू होता है, तो E is equal to three K, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, one minus one minus two upon M लिख सकते हैं कि नहीं बताओ, क्योंकि म्यू बराबर वन अपॉन एम हो जाएगा तो टू वन तो मैं लिख नहीं रहा हूँ, टू अपॉन एम हो जाएगा। तो ये ये एक ही फॉर्मेट है ये, ठीक है, कहीं भी पूछ सकता है भाई, इसको भी कुछ ना कुछ इधर उधर करके वो बना सकता है, तो ये चीज़ हो गई, ठीक है। तीसरा भाई देखिए, तीसरा देखिए ई बराबर होता है nine K G upon three K plus G, ठीक है, ई बराबर nine K G plus three K plus G होता है, ठीक है, ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पे एक इसका ये फॉर्मूला और बनता है nine upon E is equal to one upon K plus three upon G, ये दोनों एक ही है, सेम है, ठीक है, ये दोनों भाई सेम है। तो तीन फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है भाई, ध्यान रख लेना। इसका जो फॉर्मेट आप सॉल्व करोगे ना, ये थ्री के प्लस जी को इधर ले जाओगे, सॉल्व करोगे तो nine upon E is equal to one upon K plus three upon G, ये इस तरीके से फॉर्मेट पूछे जाते हैं, ठीक है। जी बराबर जी क्या है यहाँ पे, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी है, हिंदी में मुझे याद नहीं है भाई, ठीक है। जी is equal to होता है tau upon phi, tau upon phi मतलब shear stress, shear stress upon shear strain, shear strain, ठीक है। स्ट्रेन क्या होती है भाई, स्ट्रेन आपको पता होना चाहिए, स्ट्रेन क्या होती है, स्ट्रेन होती है भाई ई से डिनोट करते हैं इसको, या फिर स्ट्रेन होता है डेल्टा एल अपॉन एल, मतलब यहाँ पे फॉर्मूला होता है इसका change in length, change in length upon original length. अभी हिंदी में बता रहा हूँ। जैसे स्ट्रेन क्या हो गया भाई कि जैसे मान लो किसी आपने क्या है, एक बॉडी है, ठीक है, इसमें आपने पी फोर्स लगाया, पी फोर्स लगाया तो ये खिंचेगी ना, यहाँ तक पी फोर्स लगा रहे हैं भाई तो खिंचेगी, तो खिंचने वाली जो है ना, ठीक है, वो डेल्टा एल है। लंबाई पहले जो लंबाई थी वो एल थी, ठीक है, पहले जो लंबाई थी एल थी, मतलब लेकिन अब जो हो गई है यहाँ तक वो डेल्टा एल है। डेल्टा एल का मतलब चेंज इन लेंथ, ठीक है, तो, तो change in length upon original length मतलब डेल्टा एल अपॉन एल, ये हो जाएगा हमारा स्ट्रेन, ठीक है, ये चीज़ होनी पता होनी चाहिए। म्यू पॉइजन रेशियो बता दिए, वन अपॉन एम होता है भाई, इसकी वैल्यू, इसकी वैल्यू आप लिख दो, ये इंपॉर्टेंट है। वैल्यू इसकी होती है एक बटे तीन से लेके एक बटे चार के बीच में, सॉल्व कर लेना भाई कितना होता है, ठीक है, जीरो पॉइंट में कुछ ही आता है यहाँ पे। तो ये फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है भाई, याद कर लेना इसको। और कुछ इंपॉर्टेंट बन रहा है इससे, देखो बल्क मॉडुलस का और आता है एक, बल्क मॉडुलस क्या, क्या होता है, बल्क मॉडुलस के is equal to होता है sigma upon delta V upon V, ठीक है, ये होता है बल्क मॉडुलस। मतलब क्या होता है भाई, के बराबर यहाँ पे जो सिग्मा है वो होगा, देखिए नॉर्मल स्ट्रेस, नॉर्मल स्ट्रेस होता है अपॉन यहाँ पे डेल्टा भी यहाँ पे हो गया, यहाँ पे हो जाता है भाई वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन, ठीक है, ये चीजें हो जाएंगी भाई, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, सारी चीजें यहाँ पे क्लियर होंगी। ये तीनों फॉर्मूले हैं वो याद रखना भाई, इसके फॉर्मेट मैंने आपको बार बार बताया, वो वीडियो पे भी बहुत बार बता चुका हूँ मैं ये, ठीक है, बस आपको रिवीजन करना है चीज़ों का। अब आगे देखते हैं, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर चार देखिए भाई, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये बिहार जेई में क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, और इस तरीके के क्वेश्चन आपके आते हैं। यहाँ पे देखो कह रहा है the circumferential, the circumferential of stress in thin shell due to internal fluid pressure is given by. तो आपको पता है कि थिन, अ, सर्क्यूमफ्रेंशियल जो स्ट्रेस होती है, ठीक है, एक तो होती है सर्क्यूमफ्रेंशियल, ये होती है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस। तो सर्क्यूमफ्रेंशियल जो स्ट्रेस होती है उसमें क्या फॉर्मूला होता है आपका, बताइए। सर्क्यूमफ्रेंशियल स्ट्रेस जो होती है उसमें क्या हो जाएगा भाई बताओ, circum P D upon two T होता है, P D upon two T, तो B option is the correct answer. और एक होती है लॉन्गिट्यूडनल, मैं यहीं पे बता दे रहा हूँ, लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस होती है वो उसके लिए होता है P D upon four T. ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। लंबा लॉन्गिट्यूडनल में मतलब लंबा होगा, ऐसे याद कर लो, लॉन्गिट्यूडनल मतलब लंबा जो होगा उसमें ज़्यादा होगा, फोर टी आएगा, इस तरीके से याद कर लो तो याद हो जाएगा, ठीक है। लंबे में मतलब फोर आएगा और जो, अ, सर्कमफ्रेंशियल होगा स्ट्रेस होगा उसमें टू टी आएगा, इस तरीके से आपको याद हो जाएगा। मैं कुछ ट्रिक बनाता हूँ इसकी, जो, जो ट्रिक है ना इनकी याद करने की ट्रिक बनाता हूँ तो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए भाई, क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए भाई, देखो कह रहा है Young modulus of define as the ratio. मैंने आज सोम के क्वेश्चन ज़्यादा ले लिए हैं, ठीक है, कल से हम मिक्स क्वेश्चन करेंगे। Young modulus of define as, तो यंग मॉडुलस जो होता है वो कैसे डिफाइन करोगे आप बताइए? Volumetric stress and volumetric strain, या फिर lateral stress and lateral strain, longitudinal stress and longitudinal strain and shear stress and shear strain. बताइए क्या आंसर इसका करेक्ट होगा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा, देखो लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस होता है एंड लेट, अ, यहाँ पे लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन होता है, ठीक है। क्या हो जाएगा भाई, longitudinal stress and longitudinal strain, तो C is the correct answer हो जाएगा, सी हो जाएगा, ठीक है। ये आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा, ये वाला आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए भाई, क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कह रहा है, ये कह रहा है फैक्टर ऑफ सेफ्टी। तो फैक्टर ऑफ सेफ्टी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है फैक्टर ऑफ सेफ्टी का, तो आप याद कर लो। फैक्टर ऑफ सेफ्टी का जो क्वेश्चन आंसर होता है वो क्या होता है, yield stress upon working stress, ठीक है, ये प्रभावक प्रतिबल अपॉन कार्य प्रतिबल, तो ये आपको याद होना चाहिए। सिक्स, सिक्स का हो जाएगा ए नंबर क्वेश्चन, ठीक है, ए नंबर आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए, ये देखिए moment of inertia, moment of inertia of a circular section is, तो सर्कुलर सेक्शन के लिए मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है पता है, पाई डी अपॉन सिक्सटी फोर होता है। ए इसका आंसर हो जाएगा करेक्ट आंसर। और लेकिन आपको सेक्शन मॉडुलस अगर पूछे, सेक्शन मॉडुलस होता है आई अपॉन बाई, ठीक है, जब इसको फॉल बाई बराबर हो जाएगा आपका डी बाई टू, ठीक है, डी बाई टू हो जाता है, तो इसका जो पूरा फॉर्मूला जो बनता है वो बनता है देखो pi D Q upon pi D Q upon thirty two, ठीक है, ये आपका फॉर्मूला बन जाता है। सेक्शन मॉडल पूछे तो ये, और आपको सर्कुलर सेक्शन में अगर मोमेंट ऑफ इनर्शिया पूछे तो ये हो जाएगा ये आंसर, ठीक है। आगे देखते हैं।
देखिए भाई इस क्वेश्चन से रिलेटेड देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सेवन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे देखो आपकी शाफ्ट है, शाफ्ट को मैं यहाँ पे बना रहा हूँ, ये शाफ्ट है, ठीक है, ये मैं सॉलिड ही बना रहा हूँ, ठीक है। अभी मान लो सॉलिड शाफ्ट है, ये सॉलिड शाफ्ट यहाँ पे ये हो गया। तो यहाँ पे इसका जो क्रॉस सेक्शन है ये वाला, ये इसकी बात कर रहा हूँ मैं, इस तरीके से बना ले रहा हूँ, एक्सिस बना रहा हूँ, ये एक्स, ठीक है, ये बाई हो गया। तो यहाँ पे हम इसकी बात करेंगे, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया की बात करेंगे। Moment of inertia, moment of inertia of circular shaft, circular shaft की बात कर रहे हैं, सर्कुलर शाफ्ट। तो moment of inertia circular shaft के लिए क्या होता है, pi D four, pi D four upon sixty four होता है, ठीक है। आई बराबर यहाँ पे हो गया भाई pi D four upon sixty four, ये इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब सेक्शन मॉडुलस आपको पूछा जाए, सेक्शन मॉडुलस पूछा जाए आपको, ठीक है, सेक्शन मॉडुलस, तो सेक्शन मॉडुलस को जेड से नोट करते हैं, Z is equal to I upon Y होता है, आई अपॉन बाई, ठीक है, बाई होता है आई अपॉन बाई। तो यहाँ पे इसका जो डायमीटर है भाई, वो डायमीटर मैं मान ले रहा हूँ डी है इसका डायमीटर, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ ये डी डायमीटर है, डी डायमीटर है, दिख रहा है ना, स्केच चल रहा है लेकिन नहीं चल रहा, ठीक है, तो डी डायमीटर यहाँ पे हो गया, ठीक है, आई अपॉन बाई। तो आई हमने क्या निकाला है, pi D four upon sixty four निकाला है, तो हम क्या करेंगे, Z equal to pi D four upon sixty four करेंगे। एंड बाई क्या है, बाई यहाँ से यहाँ नीचे से लेके आपके नीचे से लेके यहाँ तक की दूरी है बाई, ठीक है। तो बाई इजकल टू क्या हो जाएगा भाई, by equal to D by two हो जाएगा, क्योंकि आधा हो जाएगा ना डायमीटर का, तो डायमीटर का डी बाई टू रखो आप। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे सॉल्व करूंगा मैं कुछ अलग तरीके से, D by four upon sixty four into two by D, मैंने उल्टा कर दिया नीचे वाला, आप काटेंगे भाई, ठीक है। तो यहाँ पे देखो दो से काटो, यहाँ पे दो से दो तीन छः, दो तीन चार, ठीक है, और डी से एक, ये डी कैंसिल, एक कैंसिल हो गया, तो क्या बचेगा भाई, जेड बराबर हमारा बचेगा pi D Q upon thirty two. तो सेक्शन मॉडुलस अगर कभी पूछा जाए फॉर सर्कुलर शाफ्ट के लिए, फॉर सर्कुलर, सर्कुलर शाफ्ट, ठीक है, वो भी सॉलिड होना चाहिए। अगर वो, अगर उसने यार हॉलो दे दिया तो कुछ अलग हो जाएगा, ठीक है। ये भी फॉर्मूले में बहुत बार करा चुका हूँ सोम के क्वेश्चन में। तो z equal to pi D के ऊपर थर्टी टू आ जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया का सिंपली फॉर्मूला पूछा जाए तो I बराबर ए के स्क्वायर होता है, आपको पता होना चाहिए। या फिर, आ, या फिर इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं। देखो क्या लिख जाएगा भाई, इस पे यहाँ पे लिखता हूँ के बराबर अंडर रूट में आई अपॉन ए, इस तरीके से आ जाता है, ठीक है। ये कुछ फॉर्मूले हैं इंपॉर्टेंट, वो आपको याद रखने हैं, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। चलो आगे देखते हैं।
देखिए भाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। In a four bar chain mechanism theory of machine का है, ठीक है। There is four link and four turning pair, four link दे रखा है एंड फोर टर्निंग पेयर दे रखा है। If one of link is, link is sixteen, sixteen दे रखा है क्या, ये गलत है, फिक्स देख रखा है, ये गलत है, ठीक है। यहाँ पे कह रहा है one link is fix the degree of freedom of mechanism. मैं कह रहा है कि फोर लिंक है आपके पास, फोर लिंक और फोर पेयर है, तो आपको डी ओ एफ बताना है। डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला क्या होता है, इसको करते हैं, ठीक है, बोर्ड पे।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर आठ जो है वो क्या है, डिग्री ऑफ फ्रीडम का फॉर्मूला है, ठीक है। डिग्री ऑफ फ्रीडम से पूछा गया है भाई। तो देखो लिंक जो दे रखी है आपको, लिंक भी चार दे रखी है एंड पेयर भी दे रखे हैं आपको, वो भी चार दे रखे हैं, ठीक है ना, यही डाटा है। अभी एक मिनट रुकना, सिक्स चार, ठीक है, पेयर। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम पूछा है आपको, D O F, theory of machine का क्वेश्चन है। तो डी ओ एफ क्या होता है, Three L minus one minus two J minus H, ठीक है, ये क्वेश्चन सही है ना। हाँ, अब एच क्या होता है यहाँ पे, एच जो है वो नंबर ऑफ हायर पेयर है, नंबर ऑफ हायर पेयर, ठीक है। जे ज्वाइंट हो गया, ठीक है ना, ज्वाइंट ज्वाइंट दे रखा होगा आपको यहाँ पे, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक। अब इसको करो भाई, क्वेश्चन कैसे करेंगे, थ्री एल कितना हो गया भाई, चार है, तो फोर माइनस वन करेंगे, माइनस टू इंटू जे कितना फोर, और एच जीरो है तो जीरो रख देंगे, क्योंकि ये तो है ही नहीं, ठीक है, जो डेटा जो दिया नहीं होता है वो हटाओ उसको अलग। थ्री इंटू थ्री, ये थ्री बचेगा और ये हो गया आठ, तो कितना हो जाएगा भाई नाइन बाई एट बराबर वन, तो वन आंसर इसका हो जाएगा, जो कि आंसर कितना है भाई इसका वन, ए आंसर है इसका, ठीक है, ए आंसर है। समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं है। ये फॉर्मूला आपको याद रखना है डिग्री ऑफ फ्रीडम का, कभी पूछा जाए पूछ लेता है भाई, तो डिग्री ऑफ फ्रीडम थ्री ब्रैकेट में L minus one minus two J minus H, ठीक है, आगे देखते हैं।
देखिए भाई क्वेश्चन नंबर यहाँ पे नाइन देखिए, कह रहा है washer use for locking the nuts and called, मतलब एक ऐसा वॉशर बताइए कि इनमें से मतलब नट्स को लॉकिंग द नट्स लॉक करने के लिए इस्तेमाल करने के लिए वॉशर कौन सा होता है। तो भाई लॉक करने के लिए देखो स्प्रिंग वॉशर होता है, जैसे आपको चित्र में दिखा रहे हैं, ठीक है, ये स्प्रिंग वॉशर है, तो स्प्रिंग वॉशर आपको याद होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से ये वॉशर है, बोल्ट है, नट स्टड है, ये भी थोड़ा सा ये अलग से क्वेश्चन आते हैं, सात आठ दस बारह क्वेश्चन ऐसे आते हैं, वो उसके लिए मैं अलग से करा रहा हूँ। बाकी आप मुझे मेरे पुराने वीडियो देखिए, पुराने वीडियो क्या है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगी, वो फॉलो कर लो आप जल्दी जल्दी। एक महीने का टारगेट है आपके पास सिर्फ, ये ध्यान रख लेना। अब एक महीने में देखो मैं सिर्फ यही क्वेश्चन करा पा रहा हूँ, अभी मेरे पास समय वैसे भी नहीं है। बाकी पुराने वीडियो देखो, मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी ले रहा हूँ कि आप, आप एग्जाम निकाल दोगे, ठीक है। बस पुराने वीडियो कम से कम तीन सौ वीडियो होंगे, लग जाओ बस मेहनत करके, ठीक है। ये मत सोचो कि मैं दस क्वेश्चन इससे करा दे रहा हूँ आपका इससे ही हो जाएगा, ये तो तीस क्वेश्चन, ये तो मैं एक अलग सीरीज चला रहा हूँ, ठीक है। देखिए भाई, ये देखिए, in a simple gear train drive has fifty teeth and follower thirty teeth. तो एक ड्राइवर दे रखा है आपको एंड फॉलोवर दे रखा है, कह रहा है movement ratio is, movement ratio पूछा है आपको। एक सरल गियर ट्रेन में परिचालक को पचास दंत, अनुगामी को तीस दंत हैं, संचलन अनुपात बताइए, मतलब मूवमेंट रेशियो पूछा है। तो इसको करते हैं भाई, इसको किस तरीके से करेंगे और इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, जैसे सर्कुलर पिच क्या होती है, ठीक है, मॉडल क्या होता है, इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बन जाते हैं वो भी हम करते हैं, ठीक है। चलो
देखिए भाई क्वेश्चन नंबर यहाँ पे कितना है भाई, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे लास्ट है टेन। यहाँ पे आपको देखो दो गियर दे रखे हैं, मैं यहाँ पे सिंपली बना रहा हूँ, ये बड़ा गियर है, ये छोटा है, ठीक है, यहाँ पे कनेक्टेड है ये। तो ये ड्राइवर हो गया, ये फॉलोवर हो गया, ठीक है, ये फॉलोवर हो गया। आपको ड्राइवर जो दे रखा है, आपको ड्राइवर दे रखा है कितना, फिफ्टी। इसकी टीथ जो दे रखी हैं, टीथ, ठीक है, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ भाई, ड्राइवर, ड्राइवर टीथ दे रखे हैं भाई, टीथ इनके दांते दे रखे हैं वो पचास दे रखे हैं। फॉलोवर को, फॉलोवर के टीथ दे रखे हैं, दांते दे रखे हैं वो तीस दे रखे हैं, ठीक है। वेलोसिटी रेशियो पूछ रहा है, या फिर वेलोसिटी रेशियो को या मोमेंट रेशियो बोलते हैं, मोमेंट रेशियो कभी इस तरीके से भी पूछ सकता है वो। तो वेलोसिटी रेशियो जो होता है फॉर गियर, फॉर गियर वो होता है follower by follower teeth by, ये हो गया ड्राइवर टीथ, ठीक है, ड्राइवर टीथ। अब यहाँ पे फॉलोवर का टीथ कितना है भाई, आपको दिया है थर्टी अपॉन यहाँ पे फॉलोवर का टीथ है वो है थर्टी एंड ड्राइवर का टीथ है फिफ्टी। तो इसको कैंसिल आउट करो, कितना बचेगा भाई, ये जाएगा नहीं, जीरो पॉइंट और यहाँ पे सिक्स आ जाएगा, क्योंकि पाँच का पाँच एक के तीस। तो देखो देखते हैं आंसर कितना, अभी इतना ही दे रखा है क्या, ठीक है, ए आंसर इसका दे रखा है जीरो पॉइंट सिक्स, जो कि ए आंसर है, देख लेना भाई, ठीक है। अब भाई ये चीज़ें हो गई क्लियर। वीडियो कैसा लगा प्लीज़ ज़रूर बताइएगा, और मैं पूरी मेहनत करता हूँ आपको एक एक क्वेश्चन कराने की, ठीक है। और अगर आपको कोई भी परेशानी लग रही है वीडियो के रिलेटेड, देखो मैं मानता हूँ बहुत सारे स्टूडेंट हैं छोड़ के जा रहे हैं बीच में से, जो लोग लास्ट तक टिके हैं ना वही वहीं सिलेक्शन लेंगे वहीं आगे तक, ठीक है। जिसको अप्रेंटिसशिप करना है वो कर सकते हैं, मैं उसके लिए पढ़ा रहा हूँ आपको अच्छी तरीके से, और हमारे पुराने वीडियो में वो भी आप देख सकते हो, वो, वो और अच्छी तरीके से मैंने बनाए हैं वीडियो, मतलब कि यहाँ पे मैं कुछ एक्सप्लेन करके पढ़ा रहा हूँ बोर्ड पे, वो बोर्ड पे नहीं पढ़ाता था, ठीक है, वो सिर्फ डिस्प्ले पे मैं पढ़ाता था। तो वहाँ पे क्वेश्चन बाय क्वेश्चन का आप फॉर्मेट देख सकते हो, तीस से तीन सौ से चार सौ से वीडियो रखी होंगी, वो आप देख सकते हो। प्लेलिस्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, पूरा फुल प्लेलिस्ट आपको देखनी है, ठीक है। जो भी प्लेलिस्ट में नीचे दे रखी है वो सारी देख लेनी है आपको, आपका आपका हो जाएगा सारा। वेल्डिंग का भी दे रखा है, टरबाइन का भी दे रखा है, सब कुछ दे रखा है मैंने वहाँ पे, ठीक है। तो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ तक। बाकी सभी लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। वीडियो से ना एक ही एक ही सब्सक्राइबर आया भाई, लास्ट वाले वीडियो मेहनत करके बनाया था, इतना एक ही सब्सक्राइबर आया। मैं मानता हूँ कुछ I think कोई भी इशू तो नहीं दिख रहा था, आप कोई इशू तो बताइए, कोई दिक्कत हो तो वो बताइए आप, ठीक है, तब तो पता चले ना। चलो तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं भाई, ठीक है, कल सात बजे मिलते हैं। आज ये सात बजे का आज का वीडियो था, कल सात बजे मिलते हैं आप, ठीक है। चलो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं भाई।